प्रधान मंत्री जी कह रहे हैं मैं भ्रश्काचार से लड़ रहा हूँ देश के सबसे बड़े चोर उचक्के और डक्यतों को उन्होंने अपनी पार्टी में शामिल कर लिया जिन लोगों को दस दिन पहले मोदी जी कहते थे शत्तर हजार करोड का इसने घोटाला कर दिया थोड़े दिन के बाद उसी आदमी को अपनी पार्टी में शामिल करके किसी को डिप्टी सीम बना देते हैं किसी को मंत्री बना देते हैं और उनके सारे E.D. और C.B.I. के मामले खतम कर देते हैं और कहते हैं मैं ब्रष्टाचार से लड़ रहा हूँ मैं मोदी जी को कहना चाहता हूँ ब्रष्टाचार से अगर लड़ाई लड़नी है तो केजरी वाल से सीखो प्रधान मंत्री जी ब्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई केजरी वाल ने लड़ी है 2015 में जब दिल्ली में हमारी सरकार बनी थी हमारे एक मंत्री का एक ओडियो मेरे पास किसी ने वाट्सअप कर दिया उस ओडियो में मेरा मंत्री किसी तुकान वाले से पांच लाक रुपे मांग रहा था किसी मीडिया वाले को नहीं पता था विपक्ष को नहीं पता था अप लोगों को याद होगा मैंने अपने खुद मंत्री को CBI के हवाले कर दिया जेल बेज दिया था अपने मंत्री को ये होती है भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई पंजाब के अंदर मेरा एक मंत्री मेरा एक मंत्री भ्रष्टाचार में मेरे को पता चला कि वो पैसे मांग रहा है वहाँ पे मान साब ने उसको किसी को भी विपक्ष को नहीं पता था मीडिया को नहीं पता था हमने अपने मंत्री को उठा के जेल में भेज दिया तुम देश के सारे चोर उचके ड़कैतों को अपनी पार्टी में शामिल कर लो और केजरीवाल को जेल बेचदो और कहो मैं बरस्टाचार के खिलाफ लड़ रहा हूँ तो आप बरस्टाचार के खिलाफ नहीं लड़ रहे परदानमंत्री जी आप देशवासियों को बेवकूप मत समझो बच्चे बच्चे के जुबान के उपर हो रहा है कि सारे चोर चको को अपनी पार्टी में शामिल करके और एडी और सीबिया के सारे केस उनके रफा दफा कर देते केजरी वाल को क्यों गिरफतार किया केजरी वाल को गिरफतार करके उन्होंने एक मैसेज दिया है सारे देश को कि अगर मैं केजरीवाल को गिरफतार कर सकता हूँ तो किसी को भी गिरफतार कर सकता हूँ किसी कोई केस नहीं होगा कोई मामला नहीं होगा तब भी मैं तुमको गिरफतार कर सकता हूँ एक बेहद खतरनाक मिशन चालू किया हुआ है प्रधान मंत्री जी ने बहुत ही खतरना देश वासियों को यह समझने की अब जब मैं बोलने जा रहा हूँ समझने की जरूरत है उस मिशन का नाम है One Nation One Leader देश के सारे नेताओं को खतम करना चाहते हैं मोदी जी और इसको दो स्तर के उपर इस मिशन को चला रहे हैं जितने विपक्ष के नेता हैं उनको जेल भेजेंगे और जितने बीजेपी के नेता हैं उनको सबको निप्टा देंगे उनकी राजनीती खतम करते जाएंगे उनको सबको निप्टाते जाएंगे विपक्ष के अंदर आज इनों ने मनीज सिसोधिया को जेल बेज दिया संजय सिंग को जेल बेज दिया सतिंगर जैन को जेल बेज दिया केजरिवाल को जेल बेज दिया हिमन सोरेन को जेल बेज दिया मम्ता दीदी के कई मंत्रियों को जेल बेज दिया स्टेलिन के कई मंत्रियों को जेल बेज दिया केरला के सीम के पीछे पड़े है अगर ये चुनाव पीछ जीत गए मेर से लिखवा लो एफिडेविट के उपर थोड़े दिन के बाद मम्ता दीदी जेल में होगी, तेजस्वी यादव जेल में होगा, स्टेलिन साफ जेल के अंदर होगे, पिनरई विजियन जेल के अंदर होगे, उद्धव ठाकरे जेल के अंदर होगे, जितने ही विपक्ष के नेता हैं, ये सारे जेल के अंदर होगे अगर ये चुनाफ जीत गा इन्होंने बीजेपी का एक नेता नी छोड़ा आडवानी जी की राजनीती खतम कर दी इन्होंने मुरली मनौर जोशी की राजनीती खतम कर दी सुमित्रा महाजन की शिवराज सिंग चोहान जिसने मध्यपरदेश का चुनाफ जीत के दिया इन लोगों ने शिवराज सिंग चोहान ने उसको मुख्यमंतरी नी बनाया उसकी राजनीती खतम कर दी वसंद्रा राजे की राजनीती खतम कर दी इनों ने खक्तर साथ की राजनीती खतम कर दी, डॉक्तर रमन सिंग की राजनीती खतम कर दी, अब अगला किसका नंबर है? योगी अदित्यनाथ, अगर ये चुनाफ जीत गए, मेर से लिखवा लो, दो महीने के अंदर उत्तर प्रदेश का मुख्य मंत्री बदल देंगे ये यही तानाशाही है दोस्तों, वन नेशन, वन लीडर ये चाहते हैं, एक ही तानाशाह इस देश के अंदर बचेगा, एक ही तानाशाह इस देश के अंदर बचेगा, हमारा देश बहुत महान है, चार हजार, पांच हजार साल पुराना हमारा देश है, इसके पहले पिछले चार जार साल में कई मोके आए जब इस देश के उपर ताना शाहों ने कबजा करने की कोशिश की लेकिन हमारे देश के लोगों ने उन ताना शाहों का तख्ता उखाड के फेक दिया जब जब हमारे देश में ऐसा मोका आया कि ताना शाह ने हमारे देश के उपर कबजा करने क कोशिश की इस देश की जनता ने उसका तखता उखाड़ के फेंक दिया आज एक ताना शाह इस देश से जनतंतर खतम करना चाहता है आज एक ताना शाह इस देश से लोकशाही खतम करना चाहता है मैं पूरे तन्मन धंसे लड़ रहा हूं संगर्श कर रहा हूं उस ताना शाह के खिलाब एक सो चालीस करोड़ लोगों का साथ चाहता हूँ मैं मेरे अक्यले के करने से नहीं होगा एक सो चालीस आज मैं आप लोगों से भीख मांगने के लिए आया हूँ 140 करोड़ लोगों से 140 करोड़ लोगों से भीक मांगने के ले आओ मेरे देश को बचा लो मेरे भारत वर्ष को बचा लो मेरा भारत बहुत महाँ है इस ताना शाही से बचा लो मेरे दोस्ट मेरे देश को मैं सुप्रीम कोर्ट का बहुत-बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूं उन्होंने किस दिन दिये हैं एक एक दिन में 24 घंटे हैं मैं एक दिन में 24 में से 36 घंटे कान करूंगा पूरे देश भर में गूमँगा इस ताना शाही को रोकने के लिए दोस्तों जितनी मेरे अंदर ताकत है मेरे सब कुछ कुर्बाने देश के लिए मेरे धन मन धन सब कुछ कुर्बाने मेरे देश के लिए मेरे खून का एक एक कत्रा मेरे देश के लिए मेरे शरीर का एक एक कत्रा मेरी जिंदगी का एक एक पल मेरे देश के लिए मेरे देश को बचाने के लिए मैं पूरे देश में जाओंगा दोस्तों अब एक बहुत महत्वपून बात करने जा रहा हूं उसको ध्यान से सुनना यह लोग इंडिया गठवंदन से पूछते हैं आपका प्रधानमंतरी कौन होगा मैं बीजेपी से पूछता हूँ आपका प्रधानमंतरी कौन होगा आप लोग सोच रहे होंगे केजरी वाल क्या बात कर रहा है मोदी जी होंगे नहीं मोदी जी अगले साल 17 सितंबर को 75 साल के हो रहे हैं बीजेपी के अंदर मोदी जी ने 2014 में मोदी जी ने खुद ने रूल बनाया था कि बीजेपी के अंदर जो भी 75 साल का होगा उसको रिटायर कर दिया जाएगा सबसे पहले आडवानी जी को रिटायर किया गया उसके प्याद मोदली महरर जोशी जी को रिटायर किया गया फिर सुमित्रा महाजन को रिटायर किया गया फिर यश्वन सिना को रिटायर किया गया अब मोदी जी अगले साल 17 सितंबर को रिटायर होने वाले हैं तो मैं बीजेपी से पूछना चाहता हूँ आपका प्रधानमंत्री का दावेदार कौन है दोस्तों अगले साल 17 सितंबर तक अगर इनकी सरकार बनी तो उस पे भी आऊंगा मैं अगर इनकी सरकार बनी तो पहले अगले दो महिने में योगी जी को निप्टाएंगे ये और उसके बाद मोदी जी के सबसे खास अमिद्शा को ये प्रधानमंत्री बनाएंगे तो मैं लोगों को देश के लोगों को आगा करना चाहता हूं मोदी जी अपने लिए वोट नहीं मांग रहे हैं मोदी जी अमिद्शा को प्रधानमंत्री बनाने के लिए वोट मांग रहे हैं मैं पूछना चाहता हूँ मोधी जी से रमिच्छा जी से ये मोधी की गारंटी पूरी कौन करेगा क्या मिच्छा मोधी की गारंटी पूरी करेंगे जब आप अगर जो जो इसे तो मेरे को लगता मैं भी आउंगा उसके उपर मुझे नहीं लगता इनकी सरकार बन रही है लेकिन जो जब बीजेपी को वोट देने जाएं वो ये सोच के जाना कि आप मोदी जी के नाम पर वोट नहीं दे रहें आप अमिच्शा के नाम पर वोल दे रहें अब एक खुश खबरी है आप लोगों के लिए अब एक खुश खबरी है सब को बता दे ना जो मैंने बाते कहीं है बड़ी सोच समझी के कहीं है वहाँ बैठके यही सोच रह था पचास दिन से दोस्तों पूरे देश के मेरे को बाहर निकले हुए बीस घंटे हो गए रात बर मैं जनता से बात कर रहा था लोगों से फोन कर रहा था रात को आंधी आई थी पिछले बीस घंटे में मैंने जो बातचीत करिये कई बड़े बड़े एक्सपर्ट से बात की चुनाव विशलेशकों से बात की सेफलोजिस्ट से बात की जनता से बात की फोन पे लोगों से मेरा अपना आखलन है कि चार जून के बाद इनकी सरकार नहीं बन रही मोधी सरकार नहीं बन रही दोस्तों अगर मैं गलत हूं तो मेरे को बताना हर्याना में इनकी सीट कम हो रही है राजस्थान में कम हो रही है करनाटक में कम हो रही है दिली में कम हो रही है विहार में कम हो रही है महराश्टर में कम हो रही है करनाटक में कम हो रही है बंगाल में कम हो रही है जार खंड में कम हो रही है बढ़ का रही है यूपी में कम हो रही है बढ़ का रही है बढ़ एक भी जगे इनकी सीटे नहीं बढ़ रही है मेरा अपना मानना है और सट्टा बजार में भी माभवा वज़ो चल रहा है इनकी 220 से 230 के बीच में सीट आ रही है उससे ज़्यादा सीट नहीं आ रही है मोधी सरकार नहीं बन रही है केंद्र में इंडिया गठवंदन की सरकार बन रही है आम आदमी पार्टी उस सरकार का हिस्सा होगी दिल्ली को पूर्ण रज्य दिलाएंगे गुजरात से आय हुआ अभी जिल्ली के लोगों का विकासु होगा एक और पॉsystem है जब मैं जैल के अंदर था है कि तो कुछ लोगों ने ये मुद्दा उठाया केजरिवाल सी एम पद से इस्तीफा क्यों नहीं देता दोस्तों केजरिवाल को कभी किसी पद का लालच नहीं हुआ मैं याप मंतरी मुख्य मंतरी प्रधान मंतरी ये सब बनने नहीं आया इंकम टैक्स में कमिशनर की नौकरी करता था कमिशनर की नौकरी छोड़ के दिल्ली की जुगियों के अंदर एक नी दो नी तीन नी दस साल तक मैंने दिल्ली की जुगियों के अंदर काम किया है सुन्दर नगरी और नंदर नगरी की जुगियों के अंदर इंकम डैक्स कमिशनर की नौकरी छोड़के जब मेरे को दिल्ली की जन्ता ने पहली बार सीम बनाया असूलों के उपर उननचास दिन के अंदर सीम पद से इस्तीफा दे दिया था एक चपरासी की नौकरी कोई नहीं छोड़ता सीम बनने के लिए लोग अपना दाया हाथ कटाने के लिए तयार होते हैं मैंने खुद से अपने आप सीम की कुरसी को लात मार दी थी उननचास दिन के अंदर मेरे लिए सीम पद इंपोर्टन नहीं है आज मैंने CM पद से इस्तीफा क्यों नहीं दिया जेल जाने के बाद दोस्तों पिछले 75 साल में भारत वर्ष में इतने राज्यों के चुना हुए इतने राज्यों के चुना हुए दिल्ली के अंदर सबसे एतिहासिक बहुमत से आम आदमी पार्टी जीती 55-56% वोट एक बार 67 सीट एक बार 62 सीट इतने भारी बहुमत से आज तक कोई राज्यों की सड़कार 75 साल में नहीं जीती इतने भारी बहुमत से जीतने के बावजूद जूटा केस अब उनको पता है वो हमें हरा नहीं सकते दिल्ली के अंदर उन्हें पता है अगले 20 साल तक दिल्ली में आमादमी पार्टी को कोई नहीं रा सकता तो उन्होंने एक शड्यंत्र रचा राजनेतिक शड्यंत्र रचा केजरीवाल को जूटे केस में जेल भेज दो केजरीवाल को इस्तीफा देना पड़ेगा केजरीवाल की सरकार गिर जाएगी उन्होंने ये शड्यंत्र रचा मैंने का मैं भी इस्तीफा नहीं दूँगा तुम अगर जनतंत्र को जेल में कैद करोगे तो जनतंत्र जेल से चला के दिखाएंगे दोस्तों सरकार भी जेल से चला के दिखाएंगे कता इस्तीफा तुमारे ट्रैप में फसने वाले नहीं है ये अगर हेमन सुरेन साब को भी इस्तिफा नहीं देना चाहिए था जेल से सरकार चलानी चाहिए थी अगर हमने इस्तिफा दे दिया ये तो बड़ा अच्छा इनके लिए जिस राज्य के अंदर ये चुनाव हारेंगे उसके मुख्यमंतरी को पकड़ की जेल में डाल दो सरकार गिरा दो उसके मुख्यमंतरी को पकड़ की जेल में डाल दो सरकार आज मैं अगर दिल्ली की जेल के अंदर रहके दिल्ली की जेल से स्तिफा नहीं दे रहा वो इस ताना शाही के खिलाब संगर्श कर रहा हूँ इसको समझ लेना हूँ